दोस्तों बहुत बहुत स्वागत आपका अपने यूट्यूब चैनल स्वेखेंट टेक पर जैसे ही टेटल से आपको पता चली गया होगा कि आज हम बात करने वाले हैं सैमसिंग M20 के बारे में पांच ऐसे रीजन में आपको बताऊँगा जिनकी वज़े से आपको ये फोन कंसिडर करना चाहिए तीन रीजन में आपको ऐसे भी बताऊँगा हो सकता है जिनकी वज़े से आप इस फोन को परचेज ना करें वैसे तो सभी लोग यार इसकी अच्छाई करी जा रहे हैं कुछ लोग थोड़े से हैं जो वैर किसकी कमिया भी आपको बता रहे हैं तो मैंने सुचा यार दोनों इचीज़े बता देता हूँ क्योंकि दोनों चीज़े जानना आपके लिए ज़रूरी है किसी भी फोन को पर्चेस करने से पहले तो दोस्तों इस वीडियो कर दो लाइक लाइक का टार्गेट रखते हैं पंतरा सोफा और अगर अभी तक आपने स्वेगन टैक को सब्सक्राइब ने किया क्योंकि इस सेग्मेंट के फोन्स जो है वो यहां पर रियल्मी ओपो शाओमी एसस ओनर जो है वो वहां पर कबज़ा करकर बैठा था जी हां तो काफी एची पहले है सबसे पहले रिजन की बात करता हूं जिसकी वज़ासे आपको इस स्मार्टफोन लेना चाहिए तो यहां पर आपको एक modern जो है वो डिस्पले देखने को मिल जाता है यहां पर इन्होंने infinity V का नाम दिया है यू कहली जिये, dewdrop कहली जिये, waterdrop कहली जिये, जो भी कहली जिये तो आपको एक modern look देखने को मिल जाता है यहां पर आपको 90% screen to body ratio जो है तो देखने को मिल जाता है brightness अच्छी मिल जाती है साथ ही protection के लिए आपको dragon tail glass जो है वो दिया गया है अब काफी लोग यहां पर TFT इसको mention कर रहे है तो Samsung की official website पर तो अभी ऐसी को जान करी नहीं है जो मलब यह सदियों पहले आता था जिसको मलब यह से टेड़ा करके देखते है तो काला काला सब कुछ कुछ दिखता ही मिलता भाई वो वाला LCD पैनल नहीं है तो अगर बात कर लेते हैं हम दूसरे reason की तो यहां पर आता है इसका camera जिहां Samsung के camera's हमेशा ही अच्छे होते हैं तो यहां पर भी आपको एक अच्छा dual rear camera देखने को मिलता है 13MP प्लस 5MP का जो 13MP का sensor है उसका aperture आपको F1.9 का देखने को मिलेगा यानि कि आपको जो है वहाँ पर अच्छी light देखने को मिलेगी इस price point में का जो अदूसरे pronounce है वो actually एक depth sensor ही होम वही अकराते है मैं लग यह wide angle lens दिया इस price point में तो यह मुझे काफी एच्छी चीज लगी है उसके लाबा इसके अंदर कमी भी है camera के अंदर वो मैं आपको cons में जो है यानि की reason not to buy में बताऊंगा अब यहाँ पर तीसरी की बात करते है तो यहाँ पर आता है यार जो इस phone का main USB है इसकी massive battery 5000 mh की battery आपको देखने को मिलती है अब 5000 की तो मिलती है लेकि इसके उपर इस price point में आपको मिलता है USB type C और उसके लाबा आपको यहाँ पर fast charging का support भी मिल जाता है और उसके लाबा आपको fast charger in the box देखने को मिल जाता है तो यहाँ यह वड़ी solid reason है तीसरा जो है यानि की battery हो गया charger हो गया charging speed हो गई तो सब कुछ आपको धमाकेदार देखने को मिलने वाला है उसके बाद अगर मैं चोथे reason की बात कर लेता हूँ तो यहाँ पर आपको देखने को मिलता है एक dedicated micro SD card का slot जी हाँ हम Indians की priority होती है आप मानिये या ना मानिये के हमें 2C more एक micro SD card तो अलग से लगाने लगाना चाहे दुनिया इधर की उदर हो जे तो यहाँ पर भाई वही चीज़ की है कि आपको एक triple slot जो है वो देखने को मिल जाता है जो की काफी अची चीज़ है उसके बाद अगर मैं बात करता हूँ पांचवे reason की के इस phone को क्यों हो लेना चाहिए यहाँ पर आपको कुछ multiple features मिल जाते है dual 4G quality का सपोर्ट आपको देखने को मिलता ही है साथ में आपको widevine 11 का सपोर्ट भी देखने को मिलता है जो की मतलब आप दूसरे ब्रांट जो है वो 18,000 रोपे के phone में भी नहीं लेकर आ रहे है तो यह मेरे को बहुत अच्छी चीज़ लगी है तो यहां पर काफी multiple features जो है वो आपको इस phone में देखने को मिल जाएंगे और अब मैं आपको बताता हूँ कि reason note to buy और इसके बाद आपको अपना honest opinion इस phone के बारे में भी बताने वाला हम बात कर लेते हैं हम 30-30 ऐसे reason की जिनकी वज़े से हुसकता है आपको यह phone जो है वो नहीं purchase करना चाहिए तो पहला reason मैं आपको camera से related ही बताऊँगा कि अगर आप लोग जो है वो videos जादा shoot करते हैं अपने phone से तो यहां पर आपको 4K video recording का option नहीं मिलता है और EIS नहीं मिलता है अब यहां पर अगर मैं आपनी personal बात करता हूँ तो मुझे EIS से तो फरक पड़ता है 4K से इतना नहीं पड़ता है तो यहां पर इन दोनों में से मतलब EIS तो compulsory देना चाहिए था उसके लावकर मैं बात करता हूँ दूसरी reason की तो मतलब इतना बड़ा कोई reason नहीं है भाई इस phone के अंदर के मतलब इसको मैं बहुत बड़ा cone बता दूँ लेकिन कुछ लोगों के लिए matter कर सकता है इसलिए बता रहा हूँ यहां पर आपको कोई भी notification light नहीं मिलती है तो dewdrop notch के अंदर and motivation light के demand करना भी यह वैसे तो गलती है लेकिन Xiaomi क्या करता है वो उपने chin के bottom में देता है तो अगर कुछ ऐसा concept लेकर आ जाए तो यहार मज़ा आ जाएगा उसके बाद तीसरी reason है उसकी बात कर लेते हैं यहां पर तो यार personally जो है जो इसका back का design है वो मुझे यार इतना अच्छा नहीं लगा है अब उसको build quality कह लीजिए design कह लीजिए हलागि plastic यूज किया गया है दूसरे brand भी plastic यूज करते हैं पता है polycarbonate body यूज कर रहे हैं आजकल अच्छी बात है लेकिन थोड़ा सा उसको modern look देनी चाहिए थी कुछ glossy finish देना चाहिए था जैसा मतलब realme अपने phones में दे रहा है आजकल oppo भी वो दे रहे हैं तो कुछ attractive सा होता कुछ नया ऐसा होता तो बहुत ज़ादा बढ़ी आ उसकता था अब तो यह आपको reason मैंने बता दिया है buy akb और note to buy akb अब मैं अपना honest opinion अगर आपको देना चाहता हूँ तो मुझे तो personally एक ही कौन इसके अंदर दिखाई दे रहा है वो है EIS का जो थोड़ा सा matter करता है मेरे लिए और आपके लिए matter करता है यह नहीं करता है यह comment section में ज़रूर बताना overall मिलाके मैं यह कहूँगा कि जो 3GB और 32GB वाला variant है जी हाँ यादि की 10999 का वो बिल्कुल super value for money है क्योंकि processor भी आपको वहाँ पर Snapdragon 636 के level का मिल जाता है अगर मैं बात करता हूँ 4GB वाले variant की जो की 12,000999 का है तो वहाँ पर आपको और भी सारे option जो है वो मिल जाएंगे लेकिन 11,000 पे में बिल्कुल value for money है आप इस phone को purchase कर सकते हो अगर आपको अच्छा लगता है दोस्तों उमीड करता हूँ वीडियो आपको औच लगवा थोड़ा सा भी अच्छा लगता है अच्छा लगता है इस वीडियो को लायक और शेयर कर दिए चैनल को सब्सक्कैप करना मा कूलना मैं मिलता हूँ आप से लिदियो में अपने ख्यावर्वाह पहल रुखिए धन्यवाद जैहिंद